ऐं असां अॼु इरफ़ाना जे हिन पहिरियों किताब कैम्प कहानियाँ जो तारिफ़ ऐं इन जे बारे में असां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। अयाज़ मेलो में जंहिंखे सभिनी खां मुश्किल सां स्पेस मिलियो आहे ऐं जंहिं या हिन छपजण जे लाइ बि जेको मुश्किल सां राज़ी थी आहे, उहा पाण को ॿियो ज़ालिम समाज न, इरफ़ाना ख़ुदि आहे। अमर इरफ़ान, अमर सिंधु ऐं मुंहिंजी असांखे ख़बर आहे त असां केॾो मुश्किल सां हिन प्रोग्राम जे लाइ अयाज़ मेलो खां स्पेस वरितो आहे। सो सभिनी खां पहिरियों डॉक्टर डॉक्टर सैयद जाफ़र अहमद जंहिं हिन किताब जो जेको पब्लिशर आहे ऐं हिन जो ही institute of historical and social research centre जे तरफ़ खां ही किताब शाये कयो वियो आहे। त असां हिन किताब जो पब्लिशर आहे। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये है कि आपने ख़ुद इस, इसके हवाले से लिखा था कि ये ना तो ऐसे कालम हैं जो अख़बारी कालम होते हैं, ना ही ये टेबल और कुर्सी पर लिखे गए कालम हैं। आप हमें, आपने एक बहुत बड़े पब्लिशर हैं और आपने हमेशा एक बहुत संजीदा और इस तरह का अदब डॉक्टर मुबारक और तारीख़ी पर आपकी बहुत गहरी नज़र है। आपने ये कालम या ये कहानियाँ छापने का क्यों इरादा किया? और दूसरी बात है कि इनका ये तो एक मौके पर लिखी गई थी, वाक़याती कालम थे, इनकी दायमियत का क्या स्कोप है, ये कब तक इस तरह के कालम जो हैं वो ज़िंदा रह सकते हैं?
बहुत बहुत शुक्रिया अतिया। <clears throat> पहले तो मैं ये अर्ज़ करूं कि अरफाना साहिबा जो हैं ये एक बहुत बड़ी एक्टिविस्ट हैं और एक साइंस की प्रोफेसर भी हैं, लेकिन ये किताब हमने इस तरह से इनसे लिखवाई है जैसे वालिदैन बच्चों से होमवर्क कराते हैं, इसलिए कि कभी ये इधर निकल जाएं कभी उधर निकल जाएं। और सच्ची बात है कि अतिया और अमर ना हो ना होते तो ये किताब ना छपती। बड़ी मुश्किल से इन्हें राज़ी किया कि आप ये ट्रांसलेशंस पढ़ लीजिए जो अतिया ने किए, और फिर अमर सिंधु ने ज़िम्मेदारी ली कि मैं इसको देखूंगी और कर करा के इसमें फिर भी तीन चार साल लग गए। हमने क्यों ये किताब छापी? जैसा कि आपने कहा और कल भी ज़िक्र हुआ था कि मैं कराची यूनिवर्सिटी के पाकिस्तान स्टडी सेंटर में कोई अठारह साल डायरेक्टर रहा और वहाँ हमने बहुत तारीख़ के ऊपर, सियासियात पे, उमरानियात पे किताबें शाये की जो बहुत प्रोग्रेसिव लिटरेचर था। वहाँ से फ़ारिग होने के बाद 2017 में जब मैं रिटायर हुआ तो ये था कि अब हम क्या करें, और एक आइडिया ये हुआ कि हम कोई रिसर्च सेंटर बनाएं। तो आइए रहमान साहब से जब मैंने मशवरा किया कि ज़हन में ये है कि कोई हिस्टोरिकल रिसर्च का इंस्टीट्यूट बनाएं तो क्या किया जाए, उन्होंने कहा आप इसके अलावा और कुछ कर भी नहीं सकते। तो वो फिर हमने ये institute of historical and social research बनाया और उससे हमारी अब काफ़ी किताबें वगैरह छप चुकी हैं। ये किताब छापने का मकसद ये था कि एक तो ये सिंधी ज़ुबान में जब ये चीज़ें शाये हुई और इसके चंद एक तराजिम मुझ तक पहुँचे तो मेरा जहन ये बना कि इसे हमने छापना चाहिए, क्योंकि सिंधी में इतना कुछ छपता है, इतनी चीज़ें छपती हैं। मैं कल से यहाँ पे बस यही सोच रहा हूँ कि क्या लूँ क्या ना लूँ, और बदकिस्मती से ये सारा लिटरेचर उर्दू पढ़ने वालों तक नहीं पहुँच पाता। तो हमने ये सोचा कि कुछ चीज़ें जिनकी एक मुस्तकिल अहमियत होगी उनको हम महफूज कर लें। तो इसका फिर तर्जुमा हमने अतिया साहिबा से करवाया, इन्होंने बहुत अच्छा तर्जुमा करके दिया। अब इसकी अहमियत क्या है? मेरा ख़्याल ये कि एक तो इसकी हिस्टोरिकल अहमियत है कि 2010 में सैलाब आया, लोग जो हैं वो आ, आ, बेघर हुए और कैंपों में आए और वहाँ इनके इंटरव्यूज़ लिए गए। तो एक तो उस पूरे वाक़े को समझें कि रिकॉर्ड करने का इस मौका मिल गया इस किताब के ज़रिए। लेकिन जो इरफाना ने जो काम किया है, जो इन्होंने लोगों से इंटरव्यूज़ किए, उसके अंदर ऐसा महसूस होता है कि she was part of the whole affair, कि जो लोगों पे बीती वो इस इन्होंने बहुत दर्दमंदी के साथ सुनी, बहुत दर्दमंदी के साथ उसको लिखा और जो रिप्रोड्यूस किया उसके अंदर वो पूरा एनवायरनमेंट आ गया है, वो पूरा कल्चर आ गया है, वो महसूसात आ गए हैं लोगों के जो उस वक्त थे, और ख़ास तौर से औरतों पर जो बीती और बच्चे जिस ट्रॉमा से गुज़रे उसको इन्होंने जिस तरह से रिकॉर्ड किया वो काबिल ज़िक्र है। और इसकी अहमियत भी यही है कि बाद में जब भी इसको कोई पढ़ेगा तो ये एक तारीख़ का एक दौर है, एक वाक़या है जिसको बहुत उम्दा तरीके से इन्होंने रिकॉर्ड कर दिया है।
बहुत शुक्रिया। असल में अॼु जी हिन किताब जे मुहूर्त जे हवाले खां ख़ासि ॻाल्हि इहा आहे त असां चारि माण्हू जेके स्टेज ते वेठा आहियूं, असांजो संऊं सिधो तालुक हिन किताब सां जुड़े थो। त इरफाना मलाह डॉक्टर जाफ़र इन जो ज़िक्र कयो त इन जो बराह रास्त उन्हनि माण्हुनि सां तालुक रहियो जंहिंजे लाइ इरफाना ही लिखियो आहे। मां उनजी इन तरह सां गवाह आहियाँ। हिकिड़ो ॿ दफ़ो मां हिन सां गॾु वियसि, जॾहिं असां कैंपनि में वियासीं त अमर मां ऐं असां सभु गॾु सभिनी में वञूं पिया। उते जेकॾहिं इरफाना कीअं पट ते उन्हनि माइन सां गॾु वेठी हुई। जेकॾहिं इरफाना जा वार कटियल न हुजनि हा, इरफाना जो कद डिघो न हुजे हा, असां हुनखे सुञाणे बि न पिया सघूं त इन, इन में इरफाना असां हिते छॾे वियासीं, उहा आहे किथे। त अहिड़े तरह सां उहा उन्हनि माइन जे उते वञी सॼा सॼा ॾींहं वेहंदी हुई ऐं बीमार थी पई हुई इलाही। असां उन्हनि ॾींहंनि में हुनखे ॾिठो। इरफाना, तव्हां पाण ॿुधायो त इन हिकिड़ो बराह रास्त उन्हनि माइन जे दर्द खे वरी तव्हां जहिड़े तरह सां बयानु कयो आहे ऐं उन्हनि लिखणनि जे वक़्तु जेको तव्हां दर्द हिन में ओतियो आहे, तव्हां पंहिंजे तजुर्बे जे बारे में उन ॿुधायो।
महिरबानी अतिया। हिकु त अजीब हिकिड़ी मुंहिंजी हिन महिल सूरत हाल आहे। मां पंहिंजे पाण खे कॾहिं बि लेखिका कोन सम्झियो। मां लिखंदी आहियां जेको मुंहिंजे दिलि में ईंदो आहे, पर मूं कॾहिं बि ईअं कोन सम्झियो। मां सम्झंदी हुअसि मां हिकिड़ी संजीदा पढ़ंदड़ आहियां, छो त सभु लिखंदासीं त पढ़ंदो केरु? पर जेॾी महिल ही ॿोॾ आई ऐं उन वक़्तु यूनिवर्सिटीअ में अचे वॾो हिकिड़ा काफ़िला लहणु शुरू थिया ऐं इत्तफ़ाक़ सां असां उन्हनि ॾिठोसीं त उहो ट्रकूं लहनि पयूं, सामान लहनि पिया, औरतूं ईअं बीठियूं हुयूं रोडनि ऐं रस्तनि ते, ऐं अहिड़ियूं अहिड़ियूं औरतूं जेके कॾहिं ॻोठ खां ॿाहिरि कोन निकितियूं, जेके घरनि जे चार दीवारी खां ॿाहिरि कोन निकितियूं, उन्हनि जूं पोतियूं हुननि लाइ लॻे पियो त उन्हनि लाइ आसमान ते ई खुलियल वेठियूं आहिनि ऐं उन्हनि जा के निटहण उस में नंढड़ी नंढड़ी छांव जी टेक में वेठियूं हुयूं, के पुठी ॾेई वेठियूं हुयूं त माण्हू असांखे ॾिसनि न। त पहिरियों दफ़ो मुंहिंजे ज़िंदगीअ में इहो तजुर्बो थियो त कीअं अचानक हिकिड़ो इंसाननि जो हुजूम आहे जेको कंहिं आफ़त जे नतीजे में हिजरत करण ते मजबूर थियो आहे। शायदि ॿ हज़ार ॾह जी जेका ॿोॾ हुई उहा विरहाङे खां पोइ हिकिड़ो ॿियो वॾो अलमियो हुयो। विरहाङे में हिकिड़ी बेइंतहा लॾ पलाण थी ऐं माण्हू अचानक पंहिंजा घर घाट छॾे निकिता। उन खां पोइ अगरि सिंध का वॾे पैमाने ते लॾ पलाण ॾिठी आहे त उहा ॿ हज़ार ॾह जी ॿोॾ हुई। उहा हिजरत त असां विरहाङे वारी कोन ॾिठी, उन्हनि जो दर्द, उहा तकलीफ़ त असां किताबनि में पढ़ी, पर हीअ जेका पंहिंजे मुल्क में जेके इंटरनली डिस डिस्प्लेस्ड पीपल आहिनि, जन खे असां I D Pease था चऊं, जेके इंसानी दर्द आहिनि, इंसानी अलमिया आहिनि, उहे सरहद कोन ॾिसंदा आहिनि। त सरहद जे हुन पार विया त अलमियो वधी वियो, सरहद जे हिन पार आया त अलमियो घटिजी वियो। पंहिंजे ई ॻोठ लाइ, छो त असां सिंधी माण्हू ॻोठ खे वतन चवंदा आहियूं, ईअं कोन चवंदा आहियूं असांजो ॻोठ आहे, असां चवंदा आहियूं असांजो वतन आहे। असां हिकिड़े ॻोठ खां ॿिए ॻोठ वेंदा आहियूं त लॻंदो आहे त असां पंहिंजे वतन मां निकिरी रहिया आहियूं। ऐं ईअं अचानक पाणीअ जे ॿोॾ जे नतीजे में माण्हू जेको पंहिंजो वतन छॾे निकिता, उन्हनि जो दर्द कंहिं जलावतनी जे दर्द खां घटि कोन हो। उन्हनि जी पीड़ा, उन्हनि जी जेका बे कैफ़ियतूं हुयूं त हू पंहिंजा प्यारा, हू पंहिंजा अधु ख़ानदान पंहिंजे ॻोठनि में छॾे आया, उन्हनि खे ख़बर कोन हुई त केतिरा ॿुॾी विया, केतिरा मरी विया। त उहे औरतूं जंहिं कैफ़ियत में हुयूं, जंहिं बेयकीनीअ में हुयूं, जंहिं उन में मुब्तला हुयूं, त उहे उहे सभु शयूं टे महीना हिकिड़ो पूरो जेके ॼामशोरे हैदराबाद में कैंप्स रहियूं, उन्हनि कैंप्स ते टे महीना असां मां को बि कॾहिं बि कंहिं रिलीफ वर्क कोन कयो, पर इन सॼी शइ असांखे पाण लाइ एॾो चिकियो जो असां सभु जो सभु कुझु न करे सघंदा हुआसीं त रुॻो उन्हनि जा ॻोढ़ा उघण जेतिरो जेको कमु हो उहो करे सघूं पिया। पर पोइ मूंखे उन वक़्तु इहो महसूसु थियो त रुॻो ॻोढ़ा उघण काफ़ी न आहिनि, इन्हनि जेके अखियुनि जा जेके ॻोढ़ा आहिनि, जेके दिलि में जेके उन्हनि खे दर्द आहिनि, जेका हुननि जी बेवतनीअ जी कैफ़ियत आहे, जेकॾहिं उहा पूरी सिंध ताईं पहुचाए असां सघूं था, जेकॾहिं उन्हनि ताईं पहुची सघे थी त उहा कजे। पोइ ही जेके बि कैंप कहाणियूं आहिनि, ही को सोचे सम्झे लिखियल न आहिनि, ही उन्हनि औरतुनि सां गॾु वेही, उन्हनि जे विच में वेही उते ई लिखियूं वयूं आहिनि। उहे उतां ई छा थींदो, उन वक़्तु ताईं हिकिड़ी असां वटि नंढड़ी फैक्स मशीन हूंदी ॼामशोरे में, उन्हनि कैंपनि में कहाणी मां लिखंदी हुयसि, उहे पंज छह पन्ना लिखंदी हुयसि। उन खां पोइ सिंधूअ जे हॉस्टल ते अचे उन फैक्स मशीन में कावश में फैक्स कंदी हुयसि ऐं उहा ॾींहुं उन ॾींहं जी कहाणी हूंदी, उन ॾींहं ॿिए ॾींहं अख़बार में उहा छपिबी। ऐं उन जो नतीजो इहो निकितो त जेके माण्हू हुआ जन खे इहा ख़बर कोन हुई त एॾी वॾी लॾ पॾाण थी आहे, या जेके शहरनि में पंहिंजे घरनि में महफ़ूज़ वेठा, उहे सभु इहे कहाणियूं पढ़ी निकिरी आया उन्हनि माण्हुनि जे मदद लाइ। त पहिरियों उन वक़्तु त इहो दास्तान हो त माण्हुनि खे ॿुधायूं त हीअ जेके हिते माण्हू पहुता आहिनि उहे कहिड़ियुनि हालतुनि में पहुता आहिनि। त उन वक़्तु मूंखे कतई कोन हो त ही के कहाणियूं आहिनि, हिननि जी का अदबी अहमियत आहे। ऐं मुंहिंजे ज़हन में अहिड़ी का बि उन वक़्तु शइ कोन हुई। उन वक़्तु सिर्फ़ इहा ई त कंहिं तरीक़े ताईं माण्हुनि खे ख़बर पवे त हिननि हुजूम सां छा थी रहियो आहे, हिन दरबदरीअ जी कैफ़ियत में माण्हू कीअं महसूसु करे रहिया आहिनि।
Thank you Irfana. Nazish
अञा हिकिड़ी शइ मां ऐड ज़रूरु कंदसि त हीउ किताब जीअं डॉक्टर जाफ़र साहिब चयो त जेॾी महिल मां लिखियो उन वक़्तु मां पी एच डी करे रही हुअसि ऐं डॉक्टर जाफ़र साहिब प्रोफेसर हो, मूंखे फ़ोन कंदा हुआ डॉक्टर जाफ़र, त मां चवंदी सर तव्हांखे त ख़बर आहे त मां पी एच डी पई कयां, मां केॾी मसरूफ़ आहियां, मां हिननि खे ॾिसी नथी सघां। वरी जॾहिं पी एच डी थी वई, वरी डॉक्टर जाफ़र साहिब मूंखे फ़ोन कई त तव्हांजे किताबनि जी ट्रांसलेशन करायूं पिया ऐं तव्हां हिकु दफ़ो पढ़ी वठो, ॾिसी वठो जेका ट्रांसलेशन थी आहे। मुंहिंजो अतिया कई आहे, सही कई हूंदी, मां कोन थी ॾिसां पई। त मुंहिंजो वाक़ई बि हिन किताब ॾांहुं जेको रवैयो रहियो सो मां चई सघां थी त को सोटेली हा माटेली माउ वारो रवैयो रहियो, छो जो मूंखे लॻे पियो त अहिड़ो छा माना मूं लिखियो आहे जो हिकिड़ो किताबी शकिल में अचणु घुरिजे।
माटेली मार वारो।
ऐं मां जस ॾींदसि अतिया खे, अमर सिंधूअ खे ऐं सभ खां वधीक डॉक्टर जाफ़र अहमद साहिब खे, जंहिं आख़िरकार इन खे किताबी शकिल में आंदो ऐं मां इन लाइक़ थियसि त इन जे बारे में ॻाल्हाए सघां पई। ऐं हिन मौक़े ते मां ज़रूरु एक्नॉलेज करणु चाहियां थी अज़ीज़ सोलंगी साहिब खे, जेको उन वक़्तु कावश जे सफ़े खे जो एडिटर हो, एडिटोरियल पेज जो, छो त रोज़ कंहिंजो बि कॉलम छपणु नामुमकिन हो। पोइ हुननि हिकिड़ो इनोवेटिव तरीक़ो कढियो त इन खे हाइड पार्क में।
कैंप कहाणी जे नाले सां छापियो त जीअं रोज़ इहा पब्लिश थी सघे। सो मां काविश अख़बार जे एडिटोरियल पेज जे जेको अज़ीज़ सोलंगी साहिब उन जी बि हिन लाइ थोराइती आहियां।
मेहरबानी इरफाना। नाज़िश बरोही बहुत हमारी मुल्क की मायानाज़ सहाफ़ी हैं, तज्ज़िया निगार हैं और इसके अलावा वो ख़ास तौर पर जो कॉन्फ्लिक्ट के इश्यूज़ होते हैं उनको बहुत हाईलाइट करती हैं और लिखती हैं। इन्होंने बहुत खूबसूरत इसका प्रीफेस लिखा है और उसमें उन्होंने जो उनकी जो किरदार निगारी है उसके लिए बहुत सही तरह से उनकी मिसालें दी हैं और वो उनको लेकर आई हैं। तो नाज़िश से ये सवाल करूँगी कि जैसे इरफाना ने भी कहा है कि ये सोचे समझे नहीं लिखे गए हैं और ये कैरेक्टर्स जो हैं बाकायदा एक शॉर्ट स्टोरी के फॉर्म में हैं। इनका इनकी स्टार्टिंग पॉइंट है, इनकी जो है क्लाइमेक्स है, इसके अंदर कहानी में जो है वो सस्पेंस भी है। तो नाज़िश बरोही, क्या हम इसको शॉर्ट स्टोरीज़ के तौर पर भी पढ़ सकते हैं या उनको कह सकते हैं?
अम, शुक्रिया। अम, मेरे ख्याल इसका एक अरफाना ने जिस तरह से कहानियाँ लिखी हैं इसमें इसमें मेरे ख्याल जो रीडर है उसके ऊपर बहुत सारा बोझ इस तरह से डाला है कि आप आपके ऊपर है कि आप ये किस तरह से पढ़ना चाहें। एक तरफ तो ये बहुत अफसोसनाक कहानियाँ हैं जिसमें हम देखते हैं कि लोगों की लाचारगी, लोगों की तकलीफ़, लोगों का गम और लोगों का गुस्सा जो सैलाब के फौरी बाद जो हालत थी उसमें था। मगर ये सिर्फ अफसोसनाक कहानियाँ नहीं हैं, इसके अंदर ज़ाहिर सी बात है लोगों के साथ जो हुआ, मगर हमने दूसरी जगहों पर देखा है कि इस तरह की जो कहानियाँ हैं इससे बहुत एक मुस्बत पहलू भी निकल के आया है। जैसे अब इस तरह के जो वाक़यात होते हैं, सैलाब है, ज़लज़ला है या और नेचुरल डिज़ास्टर्स हैं, उसमें हमने देखा है कि अब जैसे औरतें जो जिनके जो ख़ुद अपने ख़ानदान चलाती हैं, जिनके ख़ानदान के जो विमेन हेडेड हाउस होल्ड्स जिसे कहते हैं, उनके ऊपर अब तवज्जो दी जाती है। या जो कैश फॉर वर्क था कि आप सिर्फ राशन जाके नहीं बांटें, आप लोगों को पैसे दे दें, उनको ज़्यादा अच्छा तरीके से मालूम है कि उन पैसों को किस तरह से ख़र्च करना है। तो ये जो सारी लर्निंग्स हैं ये भी इसी तरह की कहानियों से निकल के आई हैं। और अब ये जो कहानियाँ दूसरे लोगों ने पहले वाक़यात के बाद जमा की थी, ये कहानियाँ अब एक पॉलिसी की ट्रैजेक्टरी बन गई हैं। उनसे हम बाकायदा पॉलिसी निकली है कि आइंदा जब इस तरह के वाक़यात हो उनको कैसे डील करना है। तो एक सतह पे तो हम इस तरह से भी इन कहानियों को पढ़ सकते हैं।
दूसरी तरह I think एक ये तरीका है पढ़ने का इन कहानियों का कि आप देखें कि अब हमारे पास 2010 से लेके अब अगर आप जो नई रिसर्च आ रही है उससे, जैसे अभी मैं हाल में एक सांघड़ का पढ़ रही थी कि वो दिखा रहे हैं कि वो 2010 के सैलाब के बाद अब अगर हम देख रहे हैं कि सांघड़ के इलाके में जो फ्लड था वहाँ पर प्रोडक्टिविटी जो क्रॉप्स की है वो बहुत इम्प्रूव हो गई है। वहाँ पर वो कहते हैं नेट गेन हुआ है कि यानी उस वक्त सैलाब में जो तबाही फैली वो तो फैली, मगर अब इस वक्त अगर आप देखें तो उस इलाके में पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स भी आपको दिखा रहा है, जीआईएस सैटेलाइट डेटा भी आपको बता रहा है कि ओवरऑल एक बेहतरी आई है, ज़रख़ेज़ ज़मीन ज़्यादा हो गई, क्रॉप की प्रोडक्टिविटी बढ़ गई। तो इस तरह से हमें चीज़ें नज़र आता हैं कि अब बेहतरी की तरफ, उसी तबाही और बर्बादी के बाद एक बेहतरी की तरफ भी एक अमल आया है। तो मेरी तवज्जो इसकी वजह से, इन कहानियों की वजह से उस तरफ आई कि ये तब्दीली की भी एक कीमत होती है और वो तब्दीली की कीमत कौन अदा करता है, और वो तब्दीली की कीमत सिर्फ जो मेरे ख़्याल हमारे जो जो आ, सबसे पावरलेस तबका होता है, जो सबसे मज़लूम होते हैं, उन्हीं वही वो कीमत अदा करते हैं, चाहे माशरा आपका इवेंचुअली उसके आ, एक बेनिफिट भी उससे उठाए। अम, अब यही बात हम बहुत सारे मुख्तलिफ तरीक़ों से देख सकते हैं। अक्रॉस सिंध हमारा, जैसे अक्सर हम सिंध में बॉन्डेड लेबर की बात करते हैं, तो वो भी एक तब्दीली के अमल का हिस्सा है, या जैसे अंग्रेज़ी में आप कोलैटरल डैमेज कहते हैं कि वो लोग जो एक्चुअली वो खमियाजा अदा करते हैं माशरे की तरफ से, कि बॉन्डेड लेबर हम देखते हैं जब लेबर की मार्केट्स नहीं होती थी, यानी जब बिल्कुल मैनुअल लेबर था, जब लेबर मार्केट नहीं थी, जो जिस ज़मीन पे थे वहीं पर रहते थे, उन्हें और कहीं जाके नौकरियां मिलती नहीं थी, वहाँ पर हम बॉन्डेड लेबर नहीं देखते हैं। या जहाँ फुल्ली मैकेनाइज्ड कॉर्पोरेट एग्रीकल्चर हो गया है, मैकेनाइज्ड एग्रीकल्चर है, वहाँ पर हम नहीं देखते हैं। मगर वो जो बीच में तब्दीली का अमल था, जब आधा इधर था आधा उधर था, उस वक्त हम देखते हैं कि इस तरह की चीज़ें म्यूटेट होके इस तरह के सोशल ट्रेंड्स पैदा हुए। यानी कि यहाँ सिंध की हारी तंजीमें एक ज़माने में कहती थीं कि लोगों को ज़मीन पे रहने का हक दो। जब टेनेंसी एक्ट और हारी तहरीक चल रही थी वो तो उन्हें हटाया जाता था, वो कहते थे हमें यहाँ रहने का हक दो। फिर बॉन्डेड की लेबर की वजह से एक ऐसा टाइम आ गया कि वो वही हारी तंजीमें कहती थी लोगों को जाने का हक दो, इनको ज़बरदस्ती जबरी तौर पर यहाँ नहीं रखें। तो हम देखते हैं कि जब जब एक जैसे अभी इससे पहले वाले Session में उथल पुथल की बात हो रही थी, जब माशरे में तब्दीली आ रही होती है तो उसका उसका जो एक कॉस्ट होती है, एक कीमत होती है जो अदा करते हैं, जो सबसे जो हमने देखा है वीक तबका है वो करते हैं। मगर मैं आखिर में सिर्फ एक तीसरी सतह की और बात करूँगी जो अरफाना की कहानियों में आ, मुझे नज़र आया, और वो जैसे अंग्रेज़ी में कहते हैं क्या अगेंस्ट the grain reading, कि एक एक जो परफेक्ट विक्टिम का का आइडिया है, या जैसे आप कामिल मज़लूमियत कह लें, या जैसे उवैस मुझे भी कह रहा था मुजस्सिम मज़लूम जो हैं वो भी एक तरफ नज़र आते हैं, मगर आपको एक तरफ वो कैरेक्टर्स नज़र आते हैं जो इस कॉन्सेप्शन ऑफ परफेक्ट विक्टिमहुड को या मुजस्सिम मज़लूम को या कामिल मज़लूमियत को चैलेंज करते हैं। एक ख़ातून है वहाँ पर इन्हीं कैंप कहानियों के अंदर जिनका सैलाब में जो उनका छोटा सा बेटा है चंद महीने का, वो बह गया, वो डूब गया, मगर वो ख़ातून जो हैं वो कैंप के अंदर वो काजल लगाना चाहती हैं और इसके ऊपर कितनी रेजिस्टेंस है। लोग कहते हैं कि तुम्हारा बेटा डूब गया है, तुम्हें अपने सुर्खी मेकअप से वक्त नहीं मिल रहा ये अपने बेटे के का का गम दिखाने के लिए। और अक्सर हमने देखा है, मैंने बहुत अरसे काम करा है विमेन सर्वाइवर्स ऑफ वायलेंस के साथ, यहाँ बहुत और लोग बैठे हैं, उज़्मा नूरानी यहाँ बैठी हैं जिनका सारा काम ही उस पर, और हमने देखा है इसका हमें बहुत सामना करना पड़ता है कि एक औरत अगर रेप हुई है तो उसका एक हमारे पास एक वो काइंड ऑफ आइडियल होता है कि जो एक रेप हुई हुई औरत है उसको इस तरह लगना चाहिए, उसका गम इस तरह महसूस होना चाहिए और लोगों से कम्युनिकेट होना चाहिए कि उसकी हालत ख़राब हो, वो सारा वक्त रोए, उसके बाल ख़राब हों, उसकी हालत ख़राब हो। और अगर वो नहीं है हमारा परफेक्ट विक्टिम, तो फिर हम सवाल उठाते हैं कि क्या उसने एक्चुअली सफ़र किया भी है या नहीं किया है। तो मेरे ख़्याल ये ये जो सवालात हैं जो उठते हैं कि क्या गम का भी एक इक्वेशन होता है, क्या अंदर की अगर सफ़रिंग हो उसका भी हमारे पास एक फार्मूला होता है कि जी इस पे आप पूरे उतरें तो ये गम है और इस पे पूरे नहीं उतरें तो नहीं है। तो मेरे ख़्याल इसको बहुत सारे मुख्तलिफ सतह पे पढ़ा जा सकता है।
अरफाना ने जिस तरह से इन कैरेक्टर्स को लिखा है और नाजिश ने अपने प्रीफेस में इतनी खूबसूरती से तशबीहात इस्तेमाल करके इन कैरेक्टर्स को उजागर किया है। डॉक्टर जाफ़र, मुझे मेरे आपसे एक, एक दो सवाल आते हैं। एक तो ये कि इसका इम्पेक्ट क्या पड़ता है, और दूसरी बात ये थी कि अगर ये किताब वो एक वाक़याती था और उस वक्त बहुत कहानियाँ सब छपी, ये किताब अगर किसी ऐसे समाज में चली जाए जो हमारे सिंध के इन तमाम चीज़ों से बराह रास्त वाकिफ़ नहीं, फ़र्ज़ करें ये जर्मन में या फ्रेंच में या किसी ऐसे समाज में ट्रांसलेट होकर जाए, तो क्या इस किताब की अहमियत है कहीं और समाज में?
मेरा ख्याल है कि आपके दोनों सवालों का एक ही जवाब बनता है, और वो ये कि ये जो कहानियाँ हैं ये सिर्फ इंसान की मज़लूमियत की कहानियाँ नहीं हैं, इंसान की बेबसी की कहानियाँ नहीं हैं, बल्कि ये कहानियाँ इंसान के जो इंस्टिंक्ट ऑफ सर्वाइवल है उसकी कहानियाँ भी हैं। इंसान ज़िंदा रहना चाहता है, ज़िंदगी से मोहब्बत करता है, और ये इंस्टिंक्ट मेरा ख्याल है कि अपर क्लासेस और मिडिल क्लासेस के मुकाबले में लोअर क्लासेस में ज़्यादा है। अब इसे आप पैराडॉक्स कहें कि क्या कहें कि जो सबसे ज़्यादा मार खा रहे हैं वही ज़िंदगी को बेहतर बनाने और ज़िंदगी को जारी रखने के लिए भी कमर बस्ता हैं। क्यों लोग अपना सामान लेके और सामान को छोड़ के जानवर को लेके बाहर आ रहे हैं, बकरियां लेके बाहर आ रहे हैं दरिया, समंदर से, दरिया से, और अपने आप को बचा रहे हैं। तो मेरा तो ख्याल ये है कि एक तो बहुत बड़ा मैसेज इससे ये जाता है कि इंसान की जो इंस्टिंक्ट ऑफ सर्वाइवल है वो बहुत स्ट्रॉन्ग है। अच्छा, जर्मनी में लोग अगर इसे पढ़ेंगे या फ्रांस में इसको पढ़ेंगे, उन तक ये मैसेज जाएगा। और मैं तो यहाँ तक कहने को तैयार हूँ कि ये बर्बादियाँ और ये मायूसियाँ और ये समझिए कि बेघर हो जाना, इसमें सिर्फ इंस्टिंक्ट ऑफ सर्वाइवल ही नहीं है, बल्कि मुझे तो लोगों के अंदर जो एक विट है उसकी मौजूदगी बहुत हैरान करती है, जो इस किताब में भी आपको नज़र आएगी कि लोगों ने जो कुछ इन्हें बयान किया है वो सिर्फ रोना धोना नहीं है, उसमें उम्मीद भी है और एक इधर उधर कहीं बड़े आपको ऐसे जुमले भी मिल जाएंगे जिन्हें आप विट का जुमला कहें। और ये सिर्फ इस किताब में नहीं <clears throat> बल्कि 2010 के सैलाब पर हमने एक और किताब भी छापी थी जो वसअतुल्लाह ख़ान की सैलाब डायरियाँ के नाम से हमने छापी, और वो बीबीसी के लिए कवर कर रहे थे सैलाब को, और उन्होंने तो अजीब व गरीब वाक़यात लिखे कि एक जगह उन्होंने देखा कि सैलाब से निकल के एक बूढ़ा आदमी एक कच्ची ज़मीन पे चारपाई पे बैठा हुआ है, तो इन्होंने उसे जाके पूछा कि भाई आपका इस सैलाब के बारे में क्या तास्सुर है? तो उसने कहा कि भाई मज़ा नहीं आया, मज़ा तो उस वक्त आया था जब भुट्टो साहब के ज़माने में सैलाब आया था, क्योंकि वो हेलीकॉप्टर पे हमें देखने के लिए आए थे। आप देखिए कि वो सैलाब को भूला हुआ है, उसे ये बात याद है कि भुट्टो उसको सैलाब ज़दगान को देखने के लिए आए। ये एक दुनिया ही अलग है और हम लोग इस दुनिया में एंटर नहीं होते, नहीं देखते, और इन कहानियों के हवाले से हमारे पसमानदा तबक़ात की एक दुनिया सामने आई है। नाजिश ने बड़ी अच्छी बात की कि इससे कुछ पॉलिसी मेकर्स जो हैं वो कुछ सीख सकते हैं, वो देख सकते हैं कि इस तरह के क्राइसिस सिचुएशंस के अंदर लोगों की एक्सपेक्टेशंस क्या हैं, रियासत से क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, दूसरों से क्या एक्सपेक्टेशंस हैं। आ, इस सैलाब के वक्त जो है वो बलूचिस्तान से बहुत सारे लोग कराची पहुँचे थे, सिंध से इंटीरियर से बहुत सारे लोग कराची पहुँचे। तो एक ये कराची में कुछ सियासी अनासर ने शोर मचाया कि अब तो कराची की डेमोग्राफी पे फ़र्क पड़ जाएगा, ये लोग वापस नहीं जाएंगे। हमारा ख्याल था कि ये सब लोग वापस जाएंगे और लोग गए वापस, इसलिए कि लोगों की वाबस्तगियाँ थीं, उनके कारोबार थे, उनके जानवर थे, वो एक हमेशा हमेशा के लिए अपने इलाके छोड़ के नहीं आ गए थे। तो बहुत सारे ऐसे डायमेंशंस हैं इन, इन हादसात के जिनसे पॉलिसी मेकर्स कुछ सीख सकते हैं, कुछ सोच सकते हैं और फ्यूचर के लिए अपनी पॉलिसियाँ बना सकते हैं।
बहुत शुक्रिया। सबसे ज़्यादा इत्मीनान बख्श बात यह है कि जो सबसे ज़्यादा ज़ालिम समाज सामने तंग करती है वो आज इरफाना यहाँ बैठी हुई है, तो मुझे कम से कम ये इत्मीनान है। तो इरफाना ये बताइएगा कि जब आप ये लिख रही थी उस वक्त उस कैफियत से हम वाकिफ़ हैं कि किस तरह से आपने कितनी तकलीफ़ में ये सब लिखा, लेकिन छप जाने के मतलब छप जाने के बाद या उसको लिख चुकने के बाद क्या आपको लगा कि आपने एक अहम काम जो है वो किया? उस उस सारी कैफियत को अब आप कैसे समझ रही हैं?
अतिया, मां हिकिड़ी एक्टिविस्ट आहियां त मुंहिंजे लाइ त हर कम जे पोयां को न को एक्टिव मुहरक हुयो। उन कम उन वक़्तु मूं तव्हांखे ॿुधायो त मूं वटि मुहरक कहिड़ो हुयो त मां कंहिं तरीक़े सां चाहियां पई त जेको मूंखे नज़र अचे पियो, जीअं मां महसूसु कयां पई। ऐं हिन में ॾाढी वेराइटी आहे कहाणियुनि जी, जेका मुंहिंजी महसूसात हुई त केॾो बि मुश्किल वक़्तु अचे, कहिड़ो बि मौत जे साम्हूं हुजे, पर जेको इंसान जी जेका होप आहे, जेका will आहे, उहो ॾाढो सुप्रीम आहे, हर शइ खे उनखे मात ॾेई थो वञे।
तब ओवर
त हिकु त उन्हनि जी डिटर्मिनेशन बि उन टाइम ते जेका मूं महसूसु कई त हिन तकलीफ़ में, हिन अज़ियत में, अहिड़ी सूरत हाल में बि उन्हनि वटि जेका हिकिड़ो पाण में हिकिड़ो भरोसो आहे त हीअं थी पए थो, उहा मूंखे ॻाल्हि हुई, मां माण्हुनि ताईं पहुचाइणु चाहियां पई। उन वक़्तु मुंहिंजो बुनियादी मक़सदु हो त वधि में वधि पॉलिसी मेकर्स ताईं, जेके हुते नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइज़ेशंस कमु कनि पयूं, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइज़ेशंस कमु कनि पयूं, आम माण्हू कमु कनि पिया, फलाही इदारा कमु कनि पिया, उन्हनि सभिनी ताईं इहो मौक़िफ़ पहुचायां त आख़िर मां ही जेके माण्हू आहिनि इहे कीअं पिया ॾिसनि, उन्हनि जे जेको हिननि जे बारे में पॉलिसी ठहे पई, तव्हांखे हिननि जी ख़बर ई कोन्हे का त हिननि खे क्लोरीन जूं साफ़ पाणी जूं गोलियूं पयूं खपनि या हिननि खे पाणी पियो खपे। छो त हिकिड़ी कहाणी ईअं आहे त क्लोरीन जूं गोलियूं ॾेई थी वञे हिकिड़ी तंज़ीम, त तव्हां पाणी में विझी पीअंदव त पाणी साफ़ थी वेंदो, पर उन वटि पाणी ई कोन हो। त हुननि एॾी कोआर्डिनेशन न हुई, एॾियूं शयूं न हुयूं। बुनियादी मक़सदु उन वक़्तु इहो त माण्हुनि ताईं इहो मैसेज वञे। उन सां गॾोगॾु ही कहाणियूं जॾहिं मूं वरी पढ़ियूं, उन वक़्तु त हिकिड़े फ़्लो में, हिकिड़े मूड में, ऐं टे महीना मुस्तकिल उन्हनि माण्हुनि सां रहण खां पोइ मां हिकिड़े ट्रॉमा में पाण हली वियसि।
ऐं मुंहिंजी अजीब कैफ़ियत हुई त मूंखे हरूभरू रोअणु ईंदो। मुंहिंजे ज़हन ते, मुंहिंजे दिलि ते उहा कैफ़ियत सवार थी वई ऐं मूंखे पोइ बाद में इहो अहसासु थियो त मां मुस्तकिल इहे कहाणियूं लिखी रही आहियां। मूंखे इहो माना हिकिड़ी अफ़सर हिकिड़ो ॾुख जेको आहे सो मुंहिंजे अखियुनि में बीह रहियो आहे। पर मां वरी बि कहाणियूं हिकु दफ़ो अतिया जॾहिं ट्रांसलेट करे मोकिलियूं ऐं डॉक्टर जाफ़र साहिब जो चवणो त जेसि ताईं तव्हां पाण पढ़ी ओके न कंदव तेसि ताईं पब्लिकेशन में न वेंदियूं। मूं हिकिड़ी कहाणी पढ़ी जेका हिकिड़े ॿार जी कहाणी आहे, मां वरी रोई ॾिनो। मूंखे अॼु बि उन कहाणी पढ़ी इहो ई ॾुख थियो त असां केॾी हीअ सोसाइटी बेरहम आहे जो हिन ॿार खे असां हिन हालत में छॾे ॾिनो हुयो ऐं हिन समाज जा एतिरा केतिरा ई ॿार आहिनि जो इहा कैफ़ियत भोॻनि पिया। त मां सम्झां थी त भली हिकिड़ी पॉलिसी लेवल ते हिकिड़ी ॿोॾ गुज़री वई आहे, पर दर्द जेको आहे न उहो रहिजी वियो आहे ऐं उहो हिन कहाणियुनि में मौजूदु आहे।
महिरबानी। ऐं इहो सॼो तर्जुमे जे वक़्तु मुंहिंजो बि मुंहिंजी बि इहा कैफ़ियत हुई। मुंहिंजा बि ॿार ऐं मुड़ुस खे इहा ख़बर हुई त मां कहिड़े तरह सां पंज मिनट आहिनि ऐं नाज़िश आप अगर कुछ कहना चाहें और अगर पहली दफ़ा इरफाना एक कटहरे में खड़ी है, अगर कोई इससे सवाल भी करना चाहे, मगर नाजिश आप पहले बात कर लें, उसके बाद फिर हम सवालात के लिए।
मेरा ख़्याल ये ये किताब पढ़ने का इंटरेस्टिंग वक्त इसलिए है क्योंकि इस वक्त हमने देखा है आधी से ज़्यादा दुनिया में ये कोविड का पैंडेमिक, जिसे हम कोरोना कहते हैं, यहाँ पर फैला हुआ है। अम, और हमने देखा था सैलाब के दौरान जब हमारी बात अरफाना से दूसरे लोगों से होती थी तो क़यामत का समा था, मगर हमने ये भी देखा कि बाकी मुल्क बिल्कुल नॉर्मल चल रहा था। बहुत जगहों पे थोड़ी देर के लिए बारिश हुई थी, फिर बारिश रुक गई थी एंड काइंड ऑफ आगे हमारी ज़िंदगी चलती रही थी। और मेरे ख़्याल कोविड के साथ भी हम यही देखते हैं कि कहीं किसी पे क़यामत टूटी हुई है और कहीं किसी के लिए रेगुलर लाइफ है। अब तो आ, मैं तो मास्क पहनी हुई हूँ, बाकी लोग मास्क भी नहीं पहने हुए तो आ, या कम पहने हुए। तो कहने का मकसद ये था कि जब तक हम अरफाना ने एक्टिविज़्म की बात की, अगर हम ये नहीं देखते कि हम माशरे के जो मुख्तलिफ हिस्से हैं वो एक एक जुड़ के एक होल बनता है, तो वरना फिर ये तो बहुत आसान है कहना कि जी वहाँ पर मसला हो रहा है, वहाँ पर आप एड भेज दें, मगर जब तक I think माशरे की एक एक कलेक्टिव रिस्पॉन्स नहीं आता या एक कलेक्टिव फीलिंग ऑफ सफरिंग नहीं होती कि जी हम सब इस चीज़ से गुज़रे हैं। यानी अरफाना की किताब में तो ये भी है कि एक खातून है, उसे एक औरत है, उसको अफसोस हो रहा है बिच्छू के लिए, बिच्छू के ऊपर, क्योंकि उसके घर में भी सैलाब आया है तो वो बेचारा बिच्छू भी ज़मीन से निकल के आया है, तो उसके पास भी कोई जाने की जगह नहीं है। तो मेरे ख्याल जब तक हम ये एहसास नहीं होता कि जो एक हिस्सा अगर सफ़र कर रहा है तो बाकी हिस्सा अगर उसके साथ सफ़र, उसकी सफरिंग में जुड़ेगा नहीं, तो हमारे यही टुकड़े टुकड़े बटे हुए रहते हैं रिस्पॉन्सेज के। I'll stop here.
ही किताब जेकॾहिं केरु पढ़णु चाहे त दानियाल किताब घर हिते मौजूदु आहे, उतां ख़रीद करे सघे थो। सवालनि जे लाइ बिल्कुलु खुलियल आहे।
अस्सलाम वालेकुम। मुंहिंजो इरफाना खां सवाल आहे त since we are connected through social media and I have been observing you are very much vocal about the women rights, तव्हां ते जाम तनक़ीद बि थींदी आहे तव्हांजे कम जे हवाले सां सभु कुझु। उन वक़्तु एज़ अ राइटर, छो राइटर हिसास बि हूंदो आहे, तव्हांजूं फीलिंग्स छा हूंदियूं आहिनि त को तव्हां ते जॾहिं तनक़ीद करे थो? Thank you.
इहो त हाणे हिकिड़ो तमामु पर्सनल ऐं वॾो सवाल आहे, पर माँ इहो थी सम्झां त तनक़ीद जेको आहे न हिन हिन मुआशरे में जेको असांजो रस्तो आहे या जेके हिकिड़ी फेमिनिस्ट औरतूं आहिनि जेके चवनि थियूं हीउ पूरो जेको पैराडाइम आहे, जेको स्ट्रक्चर आहे, सोशल स्ट्रक्चर आहे, उहो ग़लति आहे। त जंहिं समाजी ढांचे खे तव्हां ڊاهڻ जी ॻाल्हि कयो था उहो तव्हांखे गुलनि जा हार त कोन ॾींदो, कंडा ई ॾींदो। जेकॾहिं इहा सम्झ न हूंदी त पोइ असांखे इहा जदोजहद ई न करणु घुरिजे। तंहिंजे करे इहो कोलेटरल डैमेज आहे ऐं इन जे सहण जो हौसलो असां में आहे।
त जेकॾहिं असां, मुंहिंजो ख़्यालु आहे असां वटि अञा ॿ टे मिंट आहिनि त असां इन सभिनी किताब जे हवाले खां इन्हनि खां थोरो थोरो राय पुछी था वठूं। अच्छा ठीकु आहे, डॉक्टर जाफ़र तव्हां।
चलिए मैं कंक्लूड कर देता हूँ और वो यूँ कि हमने मुख्तलिफ़ पहलुओं पे बात की, लेकिन हमने किताब के तर्जुमे पे बात नहीं की। मेरा ख़्याल है कि तर्जुमा अतिया ने बहुत अच्छा किया है और मैं क्योंकि बहुत परफेक्शनिस्ट हूँ तो इन्हें बताए बग़ैर मैंने इनका किया हुआ तर्जुमा दो तीन ऐसे लोगों को जो सिंधी और उर्दू दोनों ज़ुबानों में दस्तरस रखते हैं उन्हें दिखाया, तो उन्होंने भी इनके तर्जुमे को अप्रूव किया। एक इधर उधर कोई थोड़ा बहुत तो हर एक अपना वो आ, कर देता है इजाफ़ा, लेकिन ये कि बहैसियत मजमूई इनका अच्छा तर्जुमा है, उसकी तहसीन भी हो जानी चाहिए।